नमस्कार आप देख रहे हैं सुप्रीम न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंशन अजमेर महान सूफी संथ हजरत ख्वाजा मोईनुद्दिन चिश्टी की दरगहा में हजरत मौला ए काइनात अली शेरे खुदा का जशने विलादत मनाया गया इस दौरान दरगहा परुसर मे विशे सजावट हुई और आतिश बाजी की गई इस मौके पर लंगर का आज़न भी किया गया चांद की तेरा रजब को मौला ना अली का पूरी दुनिया में जन्मोसम मनाया जा रहा है इस दिन मौला अली की पैदाईश मक्का कावे शरीफ में मौला अली की पैदाईश के लिए दूआ की गई बिस्मिल्ला अर्वर्मान वरहीम यह आज तेर्मी रजब की शब है बारा तारिख है तेर्मी शब है तेरा रजब को मौला अली इबने अभी तालीप करम अल्ला वजहूल करीम की विलादते बसादत हुई ती और मौला अली काईना जो हज़त हुई थी उनकी वालदा हज़त फात्मा बिनते असद दर्देज़ के वक्त कावे का तवाफ कर रही थी उसी वक्त दर्देज़ हुआ और कावे की दिवार शक हो गई जब कावे की दिवार शक हुई तो आप कावे के अंदर तश्रीफ ले गई दर्वाजे से नहीं बलके वो विलादत हुई और आपकी विलादत के बाद जो काबा शक हुआ था उसका निशान अभी तलक है माँ जो लोग हच करने या उम्रा करने जाते हैं काब शरीफ में जाते हैं वो देखते हैं वहाँ पे अभी भी वो जो शक हुई थी उसका निशान अभी तलक है बार बार बनाय गया गया मगर वो निशान अब तलक मुझूद है मौला काइनात की विलादत के बाद आप ने तीन दिन तलक आँख नहीं खोली और दूद नहीं पी रहा है जब हुजूर नभी करीम अपने चच्चा के पाद तश्रीफ लाए और आने के बाद देखा बच्चे को गोदमे ल मौला काइनात का गोदमे लिया तो मौला काइनात ने आखे खोल के हुजूर नभी करीम स्टलिला और अले विलाए और देखा। और आपका चेरा इनवड देखने के बाद आपने हुजूर नभी करीम की ज़बान पबार्ख चूसी। वो जबान मबारक जो आपने चूसी उसी का अश्र के इध़र मुलाकाँ ने कहा है खुद कहा है मुला कानाथ ने कि मैंने जो हुजूर् नभी करीम स.en. चूसी थी उसी का अश्र है कि मेरे पास ये इल्म आता हुआ आथा आथा हुआ अल्ला की तरफ से और आप बाबुल ऑल्म कहलाए mola काइनात हज़ात ठाली करम लजू करीम जो है वो हुजूर नभी करीम ﷺ के चचा-जþत भाई भी थे और हुजूर नभी करीम ﷺ ने अपनी चाफ़ाओी ओज़ात इफ भी अदिप कि आख आप हने टाली करीम है वो आपी की उलाद है और मुला काइनात ने हर जंग में हुजूर नभी करीम स्वाइब का साथ दिया और हिजरत के दिन जब हिजरत के लिए तश्रीम लेगाए और कुफार काबा ने आपके मकान को चारूं तरफ से घेर रखा था कि जब आप सोएंगे तो इनको शहीद कर दिया जाएगा तो उस वक्त मुला काइनात आपके बिस्तरे अख्दस पे सोए और हुजूर नभी करीम स्वाइब के आपको इर्शाद फरमाया था कि इन इन अश्वास की अमानते मेरे पास रखिये सुबह उटके आप उनको समला देना तो आप बहुत आराम से और पूर सुकून सोए मुला काइनात का खुद का इर्शाद है कि मैं जिस तरह हिजरत की रात सोया था जिन्दगी में किसी दिन इस तरह पूर सुकून नीन मुझे नहीं आई तो लोगों ने पूछा कि आपको इतनी पुरसुकून नीन क्यों नी आई चुक्के चारूं तरफ से कुफारों ने आपको घेर रगाता और उनकी तलवारें आपको मारने के लिए मुस्तादत थी और वो लोग आपको तैयार थे मारने के लिए तो आपने फरमाया कि हुजूर नभी करीम ने ये फरमाया था कि सुबह उटके ये ये अमानतें जो हैं लोगों तलग पहुचा देना तो मुझे ये यकीन था कि ये मेरा कुछ नहीं बिगाड सकेंगे और मैं सुबह खैदियत से उठूँगा और हुजूर के पास जो अमानतें थी वो लोगों तलग पहुचा दूँगा मुला ये काइनात रजी आल्ला ताला नहीं जब चौते खलीफा बने तो आपने फरमाया था कि तीनु खलाफाओं ने मुझसे मुझसे मशवरा करके हुकूमत की थी मगर अब मेरे पास कोई ऐसा मशवरा कर देने वाला नहीं है जैसा मैंने उनको दिया था इसलिए एक खल्फिशार हो रहा है इसी खल्फिशार की वज़े से आप अपनी दारूल हकूमत जो है मदीने से कूफा ले गाए और कूफे के अंदर आपको मस्जिद कूफा में कीस रमदान को अब्दुर्यमान बिन मुल्जिम्ने पीछे से तलवार मारके शहीत कर दीगा इन्नल्लाह अन्नलाजिव